अस्सलाम वालेकुम आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल जो पिछले तीन चार दिन पहले जो म्यूनसिपल के दुकानों का जो एक्शन हुआ था उसकी कुछ तफसीलात मैं आपको पेश कर रहा हूँ। सिटी म्यूनसिपल काउंसलर की तारीख़ में पहली मरतबा हुए कमर्शियल कॉम्प्लेक्सों की दुकानों की खुलेआम नीलामी की कार्रवाई गुज़िश्ता रोज़ मुकम्मल हुई। इस नीलामी से म्यूनसिपल काउंसिल को डिपॉजिट के तौर पर ग्यारह करोड़ साठ पर छः लाख रुपये वसूल हुए। सिटी म्यूनसिपल काउंसलर की तरफ से रियासती और मरकज़ी हुकूमतों के फ़ंड के इस्तेमाल से शहर के मुख्तलिफ़ मकामात पर दो सौ बीस पर चार दुकानें तामीर की गई थी। इन दुकानों के किराए से होने वाली आमदनी म्यूनसिपल काउंसलर के म्यूनसिपल काउंसिल के लिए अहम ज़रिया माना जाता है। पिछले कई सालों से किराएदारों को बदलने और नए तौर पर नीलामी के लिए म्यूनसिपल काउंसिल की तरफ से कोशिश की गई थी, मगर इसमें कामयाबी नहीं मिली। सियासी दबाव में आकर ये अदालत से हासिल करने वाले स्टे आर्डर की वजह से नीलामी की कार्रवाई रुकी ही पड़ी थी। कई किराएदारों ने म्यूनसिपल की दुकानों, दुकान अपने तौर पर दूसरों को किराया पर दे रखी थी और मोटी रकम वसूल कर रहे थे। इन सब पर लोग रोक लगाने का मकसद से म्यूनसिपल काउंसिल के ठोस इक़दाम करने का फ़ैसला किया और दुकानों की असर नौ नीलामी का ऐलान कर दिया। शदीद एतराज़ात के दरमियान भी म्यूनसिपल काउंसिल अहकाम ने सोलह जून से नीलामी की कार्रवाई का आगाज़ कर दिया और मुसलसल पाँच दिनों तक नीलामी की गई कार्रवाई जारी रखी। अब नीलामी की कई दुकानों से हर माह किराए की शक्ल में म्यूनसिपल को बीस पर तीन लाख अस्सी पर तीन हज़ार रुपये वसूल होंगे। फिर से दोबारा कह रहा हूँ, किराया म्यूनसिपल के पूरे दुकानों से म्यूनसिपल को हर माह बीस पर तीन लाख अस्सी पर तीन हज़ार रुपये वसूल होंगे। तमाम दो सौ तीस पर छः दुकानों के लिए भी खुलेआम नीलामी हुई और डिपॉजिट के तौर पर ग्यारह लाख ग्यारह करोड़ साठ पर छः लाख रुपये वसूल हुए। म्यूनसिपल कमिश्नर श्रीकांत ने बताया कि नीलामी की कार्रवाई पूरी शफाफियत के साथ यानी खुलेआम मुकम्मल की गई और और तवक़्क़ो से ज़्यादा आमदनी हुई। इससे क़ब्ल म्यूनसिपल काउंसिल की आमदनी कम थी और छोटे से काम के लिए भी डिप्टी कमिश्नर से फ़ंड के लिए इंतज़ार करना पड़ता था। अब म्यूनसिपल काउंसिल की दुकानों की नीलामी से म्यूनसिपल काउंसिल को आमदनी हुई है और इस रकम का इस्तेमाल करके तरक्कियाती काम किया जा सकते हैं। अब कोलार की अवाम ये देखना चाहती है कि पहले कोलार की municipal, Kolar district, Kolar city के लिए कुछ डेवलपमेंट करना होता था तो हर वक्त डिप्टी कमिश्नर के जाकर राब्ता करके वहाँ से फंड लाकर कोलार सिटी को डेवलपमेंट करना पड़ता था, म्यूनसिपल के अहाते में जो आता है वो। अब म्यूनसिपल कमिश्नर का कहना है कि अब हमें म्यूनसिपल को बहुत सारा फंड इकट्ठा होकर है, हम इससे कोलार सिटी को डेवलपमेंट यानी कि छोटे मोटे काम कर सकते हैं। अब देखना अब देखना चाहते हैं कोलार के अवाम ने कि सीएमसी काउंसिल ने अब कितना काम करेगी इन इस फंड से और इस किराए से, जो हर माह बीस पर तीन लाख अस्सी पर तीन हज़ार रुपये वसूल होते हैं और ग्यारह करोड़ साठ पर छः लाख रुपए जो आमदनी के एडवांस के हिसाब से जो रकम आकर है, उससे कोलार सिटी कितना डेवलपमेंट कर सकती है। अब यह कोलार की अवाम को इंतज़ार रहेगा।